शेखर is a famous cricket player, question number 2 है बच्चो कि शेखर एक famous cricket player है, he has to so far scored this run 6,980 runs, उसने इतने runs score किये हैं, right, in test matches, okay, he wish to complete 10,000 runs, उसको 10,000 runs complete करने हैं, how many more runs he wish to need, उसको कितने runs और बनाने हैं, ताकि उसका score जो है, वो 10,000 हो जाए, देखिए कैसे solution करेंगे, run score is equal to 6,980, पहले सबसे कहले, आप statement को बच्चो, explain करगे, what is the given and what you have to find, runs, needs to score, runs, needs to score, how many, 10,000, 10,000, right, okay, अब आपको statement समझना है, देखिए आप इसको कैसे understanding मनाएगे, मान लीजिए, कहीं पर किसी ने 7 runs बनाए है, और उसको 10 runs पूरे करने है, उसको 10 runs पूरे करने है, तो आप मुझे ये बताएगे, कि 7 में कितना plus करें, कि 10 बन जाए, तो आप कहेंगे, कि सर, easy ले आपको पता हुए, कि आपका answer quick आएगा, कि सर, 3 runs बनाए, 3 runs और बनाते तो 10 पूरा हो जाएगा, देखिए आपने answer 3 कैसे निकाला, जितना score पूरा करना था 10, उसमें से जो पहले बना लिया था 7, वो minus कर दो, answer आपके पास 3 आजाएगा, तो इसी statement को यहाँ पे जोड़ते हुए, आप क्या करेंगे, कि सबसे पहले आप उपर लिखेंगे, 10,000, जैस आजाएगा, ठीक है, इस तरह है, small examples की help से आप बात तो समझ सकते हैं, so already scored 6, 9, 8, 0, तो आपको minus करना है बच्चों, तो यहाँ से आप borrow करेंगे, यहाँ भी borrow करेंगे, borrow करते हुए आगे बढ़ेंगे, last में आ जाएगे, 10, 9, 10, यहाँ तक नहीं लेना परो, already 0 is there, so 0, यहा 10 minus 2, 10 minus 8, 2, और यहाँ पर आएगा बच्चों, बच्चिया आपके पास 9, 9 minus 9, 0, और यहाँ बच्चे फिर से 9, 9 minus 6, 3, so run needs to score, run need to score, is equal to 300020 runs, उसको और बनाने है, तब आप क्या है, तब आप जो शेखर है, वो 10,000 score complete कर पाएंगे, right, okay, बढ़ते हैं, next question के लिए, question number 3,